एवरीवन, स्वागत है आप सबका फिर से एक नए वीडियो पर। आइए देखते हैं trigonometry से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। क्लास टेन के बोर्ड के एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि अक्सर पूछा गया है। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे। सबसे पहले देखेंगे तो इसके सामने का ये क्या हो जाएगा, tanP पूछ रहा है, टेन आर cotR का मान पूछ रहा है। Tan P minus cot R का वैल्यू क्या होगा यही पूछ रहा है आपसे क्वेश्चन में। तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे ये मालूम है हमको, ये मालूम है, ये मालूम करना पड़ेगा। तो अगर मैं इसमें देखेंगे तो ये लंब है तो ये आधार हो जाएगा, या इसको आधार मानेंगे तो ये लंब हो जाएगा। तो इसमें देखेंगे ना, पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो इसके सामने का ये क्या है, कर्ण है। तो यानी कि अगर मैं इसमें फार्मूला लगा ले हम, पी क्यू का स्क्वायर प्लस क्यू आर का square is equal to P R का स्क्वायर, यही तो करेंगे ना। पी क्यू कितना है तो पी क्यू देखिए बारह सेंटीमीटर है, तो बारह का स्क्वायर कर लेंगे, प्लस क्यू आर कितना है तो हमको क्यू आर ही तो मालूम करना है, Q R square is equal to P R कितना है तो ये तेरह का स्क्वायर है। तो बस इसी को सॉल्व कर लीजिए, तो बारह बारह हम एक सौ चौवालीस, अब प्लस क्यू आर कितना है तो नहीं मालूम है, क्यू आर का स्क्वायर इज इक्वल टू तेरह तेरह हम एक छः नौ, इसको आगे भेज लेंगे तो क्यू आर का स्क्वायर इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, एक सौ उनहत्तर माइनस एक सौ चौवालीस, इसको माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो Q R is equal to आ जाएगा आपका पच्चीस, रूट में आएगा, और पच्चीस का रूट करेंगे तो आपको प्लस माइनस पाँच मिलेगा, क्योंकि लंबाई ये है तो ये पाँच क्या आएगा आपका प्लस में ही आएगा, तो ये आपको मिल गया पाँच। सीधे सीधे ऐसे लिख लीजिए। अब आपको क्या करना है, tanP लिखना है, तो tanP माइनस cotR लिख लेना है। tanP के लिए देखेंगे ना, tanP के लिए हम जानते हैं लंब बटा क्या होता है, लंब बटा आधार होता है, आधार यही तो होता है ना फार्मूला। और इसके लिए देखेंगे ना तो cotR के लिए आधार, आधार बटा लंब होता है। सीधे सीधे ऐसे लिख लेंगे हम। अब देखेंगे ना तो हमारा ध्यान से देखिएगा यहाँ पे, यहीं पे मेन समझने वाला चीज है। अब लंब क्या है tanP के लिए, tanP के लिए P के सामने का ये लंब है क्यू आर, तो लिखेंगे क्यू आर। आधार क्या है इसके लिए, तो P से सटा हुआ जो साइड है, एडजेसेंट साइड है, वो आधार होगा, यानी कि P Q, P Q minus आधार इसमें क्या होगा, अब cotR के लिए, cotR के लिए आधार ये होगा क्यू आर, क्योंकि ये आर एंगल आर की बात कर रहा है तो ये आधार हो जाएगा, यानी कि क्यू आर। तो लिख लीजिए यहाँ पे क्यू आर। अब बाई लंब क्या होगा, तो आर के सामने का जो साइड है वो आधार लंब हो जाएगा, तो यानी कि पी आर। तो यहाँ पे सीधे सीधे हम लिख लेंगे ऐसे पी आर, सीधे सीधे हमने लिख लिया। अब इसको अगर मैं देखेंगे सॉल्व करेंगे ना तो क्यू आर कितना है आपका, तो क्यू आर है आपका पाँच, बाई पी क्यू कितना है आपका, तो बारह है, तो बारह लिख लेंगे, माइनस क्यू आर कितना है पाँच बाई पी आर कितना है बारह, इससे ये कट जाएगा, इज इक्वल टू आ जाएगा जीरो। यही आपका आंसर है। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से दोस्तों समझ में आया होगा। अगर मैं कहीं पे भी कोई दिक्कत है कमेंट करके जरूर बताइएगा, लाइक भी करते जाइएगा ताकि मोटिवेशन बना रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों नए प्रश्नों के साथ। Thank you, best of luck.